कहा जाता है कि प्यार के चक्कर में पढ़कर इंसान सब को भूल जाता है प्यार हो जाने पर इंसान अपने सपनों को किसी और की सोच के साथ साजा करने लगता है प्यार में पढ़कर इंसान इसकदर अंदा हो जाता है कि वह अपने अतीत को भी भूल जाता है रिष्टे नाते को दरकिनार करकर कुछ लोग अपने प्यार के साथ जीवन की माला पिर होते हैं प्यार के खातर कुछ लोग अपने बच्चों तक की कुर्बानी देरे से नहीं चुकते कुछ ऐसा ही मामला बिहार से सामने आया है दो बच्चों की मा को युवक से प्यार हो गया इसके बाद महिला ने अपनी आगी की जिन्दगी उसके नाम कर दी युवक के प्यार में डूबी महिला दिन रात उसी के सपनों में खोई रहने लगी और एक दिन वा अपने प्यार के साथ बच्चों को छोड़ कर ख़र से भाग गई मामला भागलपुर जिले के इशाप्चक थाना छेत का है यहां की महिला युवक को दिल दे बैठी आता जाता रहता था एक दिन दो बच्चों की मा और युवक को आपस से प्यार हो गया दोनों ने एक दूसरे के साथ जी ने मरने की कसमे खाई दोनों के प्यार की भनंग जब परिवार वालों को लगी तो इसका विरोत किया इसके बाद युवक का महिला के घर आना बंद हो गया अपने प्यार से जुदा होरे महिला को या सब बरदाश नहीं हुआ एक दिन महिला ने देवर के साथ मिल गर घर से भागने की योशना बना डाली इसके बाद दो बच्चों को छोड़कर महिला घर से देवर संग भाग गई परिजनों ने महिला की कोजबिन के लिए पुलिस को तहरीर दी चार दिन बाद अचानक प्रेमी संग घर लोटी महिला ने देवर के साथ रहने की इच्छा जटाई तो सभी हैरान रह गए परिजन बच्चों की दुआई देकर महिला को मनाने में लगे थे लेकिन प्यार के आगे अंधी महिला को कुछ और मंजूर नहीं था यहां दोनों पक्षों को पुलिस के सामने पेश किया गया दोनों पक्षों से पुलिस ने लिखे तहरी ली है महिला प्रेमी संग रहने की जिदपर अड़ी थी मामले के निप्टारेक ने पुलिस ने महिला हेल्प लाइन से काउंसलर को बुलाया है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना पुलें